नमस्ते दोस्तों A R S study point channel पर आपका स्वागत है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें। हम आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन में इससे संबंधित नोट्स का लिंक दिया गया है, आप देख सकते हैं। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, संसार में कितने मुख्य धर्म हैं? संसार में आठ मुख्य धर्म हैं। इसका आंसर होगा डी, आठ। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, भारत में उन आठों धर्म के अनुयायी यानी मानने वाले रहते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कितनी भाषाएं बोली जाती हैं? भारत में 1600 से अधिक भाषाएं बोली जाती हैं। इसका आंसर होगा ए, 1600 प्लस। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रकार की नृत्य किए जाते हैं? भारत में सौ से अधिक प्रकार की नृत्य किए जाते हैं, अर्थात इसके आंसर होगा बी, सौ प्लस। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के पिता किसको माना जाता है? भारतीय संविधान के पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को माना जाता है। इसका आंसर होगा सी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में जाना जाता है। उन्होंने कई सफल प्रयास किए दलितों को अधिकार दिलाने के लिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म किस जाति में हुआ था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म महार जाति में हुआ था। इसका आंसर होगा ए, महार। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार किस स्तर पर काम करती है? सरकार स्थानीय स्तर, राज्य स्तर और राष्ट्रीय स्तर पर काम करती है, अर्थात इसका आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। याद रखिएगा दोस्तों, स्थानीय स्तर का मतलब गांव, शहर या मोहल्ले से है, राज्य स्तर का मतलब राज्य से है तथा राष्ट्रीय स्तर का संबंध देश से है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका में औरतों को वोट देने का अधिकार कब मिला? अमेरिका में औरतों को वोट देने का अधिकार 1920 में मिला। इसका आंसर होगा बी, इसका आंसर होगा बी, 1920।
साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, अमेरिका में महिलाओं और गरीबों को सरकार के कार्यों में भाग लेने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा था। महिलाओं द्वारा मताधिकार के लिए किए गए आंदोलन को महिला मताधिकार आंदोलन कहते हैं और अंग्रेजी में उसे सफरेज मूवमेंट कहते हैं। चलिए दोस्तों, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड में औरतों को वोट देने का अधिकार कब मिला? इंग्लैंड में औरतों को वोट देने का अधिकार 1928 में मिला। इसका आंसर होगा सी, 1928। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश कब बना? दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश उन्नीस सौ चौरानवे में बना। इसका आंसर होगा ए, उन्नीस सौ चौरानवे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका पहले रंग भेद कानून से शासित था। रंग भेद का मतलब है त्वचा के रंग के आधार पर भेदभाव करना। रंग भेद को खत्म करने के लिए बहुत से आंदोलन किए गए। बहुत संघर्ष के बाद अंततः उन्नीस सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका में सफलता मिली और दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश बना। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णा राजा सागर बांध कहाँ स्थित है? कृष्णा राजा सागर बांध कर्नाटक में स्थित है। इसका आंसर होगा डी, कर्नाटक। याद रखिएगा दोस्तों, कृष्णा राज सागर बांध कावेरी नदी के ऊपरी छोर पर स्थित है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटूर बांध कहाँ स्थित है? मेटूर बांध तमिलनाडु में स्थित है। इसका आंसर होगा बी, तमिलनाडु। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, यह बांध कावेरी नदी के निचली छोर पर स्थित है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णा राजा सागर बांध और मेटूर बांध किस नदी पर स्थित है? इसका आंसर होगा ए, कावेरी नदी। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, मेटूर बांध में पानी तभी भरता है जब कृष्णा राजा सागर बांध से पानी छोड़ी जाए। दोनों राज्यों को अपने लोगों के लिए भरपूर पानी चाहिए, इससे विवाद उत्पन्न होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नामक अभियान की शुरुआत कब हुई? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नामक अभियान की शुरुआत 22 जनवरी 2015 को हुई। इसका आंसर होगा सी, 22 जनवरी 2015। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, लड़कियों को न्याय के लिए इस अभियान की शुरुआत की गई। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नामक अभियान की शुरुआत किसने की? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नामक अभियान की शुरुआत नरेंद्र मोदी ने की। इसका आंसर होगा बी, नरेंद्र मोदी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर साक्षी मलिक हैं। इसका आंसर होगा डी, साक्षी मलिक। याद रखिएगा दोस्तों, 26 अगस्त 2016 में ओलंपिक 2016 की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट साक्षी मलिक को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक सरकार की पहली सीढ़ी क्या है? लोकतांत्रिक सरकार की पहली सीढ़ी पंचायती राज व्यवस्था है। इसका आंसर होगा ए, पंचायती राज व्यवस्था। दोस्तों ध्यान रखिएगा, पंचायती राज व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग, भाग लेते हैं। ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्ड के द्वारा चुना गया प्रतिनिधि किस नाम से जाना जाता है? वार्ड के द्वारा चुना गया प्रतिनिधि वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है। इसका आंसर होगा सी, वार्ड पंच। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, एक ग्राम पंचायत कई वार्डों में बंटी हुई होती है। वार्ड पंच के साथ पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर सरपंच चुनते हैं, जो पंचायत का मुखिया होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्ड पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का गठन कितने सालों के लिए करते हैं? वार्ड पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का गठन पाँच सालों के लिए करते हैं। इसका आंसर होगा बी, पाँच साल। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत के बाद लोकतंत्र का दूसरा स्तर कौन सा है? ग्राम पंचायत के बाद लोकतंत्र का दूसरा स्तर विकास खंड है। इसका आंसर होगा ए, विकास खंड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतंत्र का तीसरा स्तर कौन सा है? लोकतंत्र का तीसरा स्तर जिला परिषद है। इसका आंसर होगा डी, जिला परिषद। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, जिला परिषद एक जिले के स्तर पर विकास की योजना बनाती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, विकास खंड को क्या कहते हैं? विकास खंड को जनपद समुदाय और पंचायत समिति दोनों कहते हैं। जनपद समुदाय और पंचायत समिति दोनों कहते हैं। इसका आंसर होगा सी, ए और बी दोनों। विकास खंड को जनपद समुदाय और पंचायत समिति दोनों कहते हैं। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायत होते हैं। पंचायत समिति के ऊपर जिला पंचायत या जिला परिषद होती है। पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायतों में आवंटित राशि के वितरण की व्यवस्था करती है। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें।